Hello friends, welcome to StudyBuzz. MBA aspirants के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। जैसे कि आपको पता है, कैट एग्जाम के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम है MBA का वो है आपका XAT का एग्जाम। XAT एग्जाम के थ्रू आप इंडिया के टॉप कॉलेजेस जैसे XLRI जमशेदपुर हो गया, XIM भुवनेश्वर हो गया, XLRI दिल्ली हो गया, IMT गाजियाबाद हो गया, IMI दिल्ली हो गया, Great Lake, Goa Institute of Management, ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिसमें आप एडमिशन ले सकते हो। लेकिन एस्पिरेंट के साथ चैलेंज क्या आता है, उन्होंने हमेशा ये सुना होता है कि XAT का पेपर जो होता है वो सबसे डिफिकल्ट एग्जाम होता है, लेकिन XAT का एग्जाम डिफिकल्ट नहीं होता। XAT का एग्जाम एक डिफरेंट एग्जाम होता है। और मैंने भाई कॉलेज से ऑफिशियल पेपर पैटर्न मंगवा लिया है कि इस साल आपका एग्जाम कैसे रहने वाला है, कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चंस बनेंगे, क्या Marking Scheme रहेगी, ताकि मैं आपके साथ शेयर कर पाऊं। और ये जो ऑफिशियल पैटर्न है ये थोड़े दिनों में वेबसाइट पे भी अपडेट हो जाएगा। तो भाई बिल्कुल आपको वो इंफॉर्मेशन दे रहा हूं जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे ऑथेंटिक है। तो बहुत ध्यान से वीडियो देख लेना, कंप्लीट क्लैरिटी आपको मिल जाएगी। साथ में XAT की कट ऑफ्स क्या रहती है, कितने मार्क्स पे क्या परसेंटेज आएगी, वो भी डेटा आपके साथ शेयर कर दूंगा, ताकि टारगेट स्कोर आप अपना माइंड में मेकअप कर पाओ। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले आपको पता होगा XAT के एग्जामिनेशन फॉर्म आउट हो चुके हैं। आपका जो एग्जाम है वो सेवेंथ जनवरी 2024 को है और आप इस एग्जाम के लिए रजिस्टर कर सकते हो थर्टीएथ नवंबर को। मैं आपको एक सजेशन दूंगा, मेरी रिकमेंडेशन मान लेना कि भाई आपको चाहे कैसा भी लग रहा हो लेकिन XAT का फॉर्म जरूर जरूर फिल करना। मैं लास्ट ईयर के आपको ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स दे सकता हूं। हमारे एक स्टूडेंट था आकाश, ठीक है, तो भाई उसका कैट में उतना अच्छा स्कोर नहीं बना जितना वो एक्सपेक्ट कर रहा था, लेकिन XAT में इस बच्चे ने 99.50 स्कोर किया एंड वो XLRI जमशेदपुर में करंटली पढ़ाई कर रहा है। ऐसे हर साल बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनका कैट एग्जाम उतना अच्छा नहीं होता, लेकिन XAT के थ्रू वो एक टॉप इंस्टीट्यूट में चले जाते हैं। बहुत बार ऐसा होता है कैट अच्छा हो जाता है, XAT खराब होता है। तो आपको डेफिनेटली ऑप्शंस ओपन रखने चाहिए। अपने माइंड में ये मत लेके चलो कि एग्जाम डिफिकल्ट है तो तुम कर नहीं पाओगे। एग्जाम चाहे कोई डिफिकल्ट हो चाहे ईजी हो, वो लेवल ऑफ डिफिकल्टी सबके लिए सेम है। तो अगर एग्जाम डिफिकल्ट होगा तो आपके लिए कट ऑफ कम हो जाएंगी, और अगर एग्जाम इजी होगा तो सबके लिए कट ऑफ इंक्रीज होगी। सब लोग सेम पेज पे है। तो मेरी आपसे स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है कि XAT का एग्जाम आप सबको जरूर जरूर फिल करना चाहिए। एंड जहां तक बात है प्रिपरेशन की, मैं आगे आपको पूरा एक प्लान दे दूंगा 50 डेज का कि इस प्लान को फॉलो करके आप आराम से कंफर्टेबली कॉन्फिडेंटली इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर पाओगे। तो अगर मैं XAT के ऑफिशियल पैटर्न की बात करूं, भाई ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जो मुझे मिला है, आपको मैं बता देता हूं ये कॉलेज की वेबसाइट पे भी बहुत जल्दी अपलोड होने वाला है। तो आपका जो पेपर पैटर्न है वो part one, part two and part three, total तीन पार्ट्स में डिवाइडेड रहेगा। जैसे कि मैंने आपको बहुत बार पहले ही बताया है, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है पार्ट वन, क्योंकि जितनी भी आपकी कट ऑफ्स आएंगी, चाहे वो XLRI की कट ऑफ्स हो, चाहे वो आपकी अलग अलग कॉलेजेस जैसे XIM भी हो गया, IMT हो गया, IMI हो गया, इनकी जो कट ऑफ्स होती है वो सिर्फ पार्ट वन के स्कोर पे बेस्ड होती है। पार्ट वन में आपका verbal ability and logical reasoning आएगा, जिसके 26 क्वेश्चंस होंगे। एंड ये क्वेश्चन कहां कहां से आएंगे, ये भी इस बार कॉलेज ने स्पेसिफाई कर दिया ताकि आपको एक कंप्लीट क्लैरिटी मिल पाए, कोई भी एम्बिग्यूटी ना रहे जब आप तैयारी कर रहे हो। तो वी और एलआर के सेक्शन में आपके सामने क्रिटिकल एनालिटिकल रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन बनेंगे, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपके पेपर में आएगा और जो कॉम्प्रिहेंशन होंगे वो पोएम बेस्ड आरसी भी होते हैं और पैसेज वाले भी होते हैं। कुछ क्वेश्चन आपको वोकैबुलरी को देखने को मिलेंगे, कुछ इंग्लिश ग्रामर के होंगे एंड आपको कुछ आपकी वर्बल एबिलिटी के जो टॉपिक होते हैं जैसे क्लोज टेस्ट हो गया, पैराजम्बल हो गया, वो आपको देखने को मिलेगा। और जहां तक बात है एलआर की, तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया एलआर में वो कभी-कभी आपको क्वेश्चन दे देते हैं क्रिटिकल पाथ का, कभी-कभी आपके सामने अरेंजमेंट का क्वेश्चन आ सकता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके सामने रहते हैं। फिर जो इस पूरे पेपर का मेक और ब्रेक सेक्शन है वो है डिसीजन मेकिंग सेक्शन। ये जो सेक्शन है इसमें होता क्या है, इस सेक्शन में आपके सामने कंडीशन दी जाती है, आपको केस दिया जाता है और ये देखा जाता है एज अ मैनेजर क्या आप उस पर्टिकुलर सिचुएशन में डिसीजन ले पाते हो। बहुत सारे बच्चे इस वाले पर्टिकुलर सेक्शन से बहुत ज्यादा डरते हैं कि सर मैं डीएम तो कर ही नहीं पाऊंगा, ये तो मैंने आज तक नहीं पढ़ा है। लेकिन आप बिल्कुल भी स्ट्रेस मत लो, मैंने यूट्यूब चैनल पे भी डीएम की एक पूरी डिटेल वीडियो है जो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। इसके साथ ही जब मैं आपको तैयारी कराऊंगा, मेरा डिसीजन मेकिंग में खुद 99.80 परसेंटाइल था, तो आपको बहुत ज्यादा कोशिश करूंगा वही चीज बताने की, समझाने की जो आपसे एग्जाम में टेस्ट की जाती है। इस पर्टिकुलर सेक्शन का जो ऑब्जेक्टिव है वो ऑब्जेक्टिव है कि आपकी जो क्रिटिकल थिंकिंग है, आप किस तरह से डिसीजन को प्रायोरिटाइज करोगे। कल को आप एक कंपनी के मैनेजर बन जाओगे तो वहां पे आपके सामने सिचुएशंस आएंगी ना कि अपनी टीम साइज एक्सपेंड करें या फिर कॉस्ट कटिंग करें, आप मार्केटिंग में ज्यादा पैसा लगाओ कि भाई आप सेल्स में ज्यादा पैसा लगाओ, तो आप कैसे डिसीजन लेते हो, जो एक्चुअल काम आप करोगे वही चीज आपकी यहां पे टेस्ट की जाती है। उसके बाद जो आपका थर्ड सेक्शन है वो है quantitative aptitude and data interpretation. इसके आपके सामने टोटल 28 क्वेश्चंस बनेंगे। तो यहां पे आपके जो टेस्टिंग होगी वो वही आपकी arithmetic, algebra, geometry, mensuration, modern math के क्वेश्चंस आएंगे और डीआई में भी आपके जो पजल्स बनेंगे वो आपके charts and diagram, data summarisation, इसके ऊपर आपका बनने वाला है। ये तीनों सेक्शंस आपकी पूरी की पूरी कट ऑफ को डिसाइड करेंगे। फिर जो पार्ट टू है ये एक तरह से टेस्टिंग है, आपको भाई पांच मिनट दिया जाता है कि आप भाई टेस्टिंग कर लो, आपको पता चल जाएगा आपके सिस्टम में जो कीबोर्ड है वो सही तरीके से काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। उसके बाद आपका पार्ट थ्री आएगा जो है आपका जीके का section and analytical essay writing. बहुत सारे बच्चों के डाउट रहता है कि सर इस पार्ट का रेलिवेंस क्या है, आप ये बार-बार बोल रहे हो कि कट ऑफ में काउंट नहीं होगा, तो ये काउंट होगा कब? तो ये भी इस बार कॉलेज ने स्पेसिफाई कर दिया, आगे आपको दिखाने वाला हूं। जो जीके है इसका भी इन्होंने पूरा सिलेबस दे दिया कि 10 क्वेश्चन जो होंगे वो आपके स्टैटिक जीके से होंगे और 15 क्वेश्चन जो होंगे वो आपके करंट अफेयर से आने वाले हैं। और एक आपको एसे लिखना पड़ेगा, उस एसे में आपको तीन टॉपिक्स दिए जाएंगे आउट ऑफ थ्री टॉपिक्स, और आपको 250 वर्ड का एक पूरा एसे लिखना होगा। और इस एसे में क्या चीज टेस्ट की जाएगी, आप कितने अच्छे से लॉजिकल कंसिस्टेंसी मेंटेन कर पाते हो, आपका कोहेरेंस कैसा है और आपके आर्ग्यूमेंटेशन कितने स्ट्रांग है, इस बेसिस पे आपको मार्क्स मिलेंगे। अब बात आती है सर ये जो आपकी जीके का सेक्शन है, जो एसे राइटिंग का सेक्शन है, कहां यूज होगा, तो कॉलेज ने बहुत स्पेसिफाई बोल दिया था, score from the general knowledge and analytical essay writing will be exclusively utilized by XLRI for its final selection process. जब आपकी इंटरव्यू की कॉल आ जाएगी, जो आपका पार्ट वन है, उस स्कोर के बेसिस पे जब आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा तो हो सकता है उस इंटरव्यू में आपसे पूछा जाए कि ये जो आपने एसे लिखा है इसका आप क्या रेफरेंस है, उसके आसपास कुछ क्वेश्चंस वो फ्रेम करे, तो जो फाइनल स्टेप होगा वहां पे उसका यूसेज होगा। ठीक है, Marking Scheme आपको बता देता हूं क्या रहने वाली है इस बार। जो आपका पार्ट वन है, जो आपका मेन है Verbal, DM and quant, in section में आपको सही आंसर करने का प्लस वन मिलेगा और गलत आंसर करने का माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव होगा। एंड यहां पे एक चीज और ध्यान रखना, अगर आपके अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन है आठ क्वेश्चन से ज्यादा तो हर क्वेश्चन का माइनस जीरो पॉइंट वन जीरो होगा। तो बच्चे बहुत ज्यादा डर जाते हैं, सर अभी हमने क्वेश्चन छोड़े तो भी नेगेटिव मार्किंग होगी, लेकिन इसका कोई बहुत ज्यादा इंप्लीकेशन नहीं होता है। आपका जो फोकस होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि मुझे अपना मैक्सिमम अटेम्प्ट्स करने हैं जिसपे मेरी एक्यूरेसी कंफर्म्ड हो। आप ये मत सोचना मेरे आठ क्वेश्चन रह गए, मेरे बारह क्वेश्चन रह गए, ये भाई आपका सिर्फ एक माइंड के साथ खेला जा रहा है। बट आपको जो फोकस बना के रखना है वो यही है कि अपनी एक्यूरेसी मेंटेन रखनी है और ज्यादा से ज्यादा अटेम्प्ट्स करने हैं ताकि आप अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर पाओ। और पार्ट थ्री की अगर हम लोग बात करें तो भाई आपको दे रखा है जीके सेक्शन में आपके प्लस वन होगी और जीके के सेक्शन में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। ऑलराइट, एंड आपका एसे कब इवैल्यूएट होगा? The essay will be evaluated only if a candidate is shortlisted for GDPI process. आपने एसे पूरा लिखा, अगर आपको इंटरव्यू की कॉल आती है तो फिर आपका एसे पढ़ा जाएगा, अगर आपकी इंटरव्यू की कॉल नहीं आती है तो वो आपका पार्ट थ्री यूटिलाइज नहीं होगा, एसे राइटिंग यूटिलाइज नहीं होगा। I hope आपको एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल पा रही है एग्जाम के बारे में। और जहां तक बात है कट ऑफ्स की, ये भी आपको बताता हूं, ये भी ऑफिशियल कट ऑफ है, लास्ट ईयर का डेटा है, जिस बेसिस पे बच्चों को कॉल आई है उस बेसिस पे मैं आपको एक कट ऑफ शो कर रहा हूं। तो जो आपका बीएम प्रोग्राम है उसमें जो जनरल इंजीनियर्स थे उनकी मेल की कट ऑफ थी 95 एंड फीमेल की कट ऑफ थी 92 एंड सेक्शनल कट ऑफ थी वीए की 75, 75, 85 और फीमेल्स के लिए 75, 75, 80। एंड अगर आप नॉन इंजीनियर हो, मतलब कॉमर्स बैकग्राउंड, ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड से आते हो, तो आपकी कट ऑफ तो सेम थी 95 और 92 और सेक्शनल कट ऑफ भी आपकी सेम थी फॉर बीएम प्रोग्राम। फिर जो एचआर प्रोग्राम है उसकी क्या कट ऑफ थी, अगर आप जनरल इंजीनियर्स हो तो मेल की कट ऑफ थी 93, फीमेल की कट ऑफ थी 91 एंड सेक्शनल कट ऑफ यहां पे मेंशन्ड है। अगर आप नॉन इंजीनियर हो तो आपकी मेल की कट ऑफ थी 90 परसेंटाइल एंड फीमेल की कट ऑफ थी 88 परसेंटाइल, सेक्शनल कट ऑफ आपकी यहां पे मेंशन है। अब बात आती है सर कितने नंबर पे कितनी परसेंटाइल आपकी आएगी, तो आप ये सोचो आपका जो पार्ट वन है वो टोटल 76 मार्क्स का है ना, आपके 26 क्वेश्चन Verbal के, 22 क्वेश्चन डीएम के और 28 क्वेश्चन क्वांट्स के, तो टोटल आपका कितना हो गया 76 मार्क्स का पेपर हो गया। 76 में से अगर आप 45 मार्क्स ले आओ तो आपकी लास्ट ईयर 99 परसेंटाइल थी।
43 मार्क्स पे 98 परसेंटाइल के आसपास थी, 39 मार्क्स पे आपकी 95 परसेंटाइल थी एंड 35 मार्क्स पे आपकी 90 परसेंटाइल थी। अब आपने यहाँ पे देखा कि अराउंड 95 अगर आप एम कर लो तो आपको एक्सएलआई की कॉल आ जाती है। बाकी जो कॉलेजेस है वहां पे 85 90 पे ही आपकी कॉल बन जाती है। तो 95 के लिए आपको 39 स्कोर करना था आउट ऑफ 76। तो ऐसा नहीं है कि पेपर बहुत डिफिकल्ट हो गया तो भाई आप कर ही नहीं सकते। आप देखो ना, रिस्पेक्टिवली कट ऑफ भी तो कम होती है और लास्ट ईयर तो फिर भी कट ऑफ थोड़ी हाई रही थी क्योंकि पेपर का डिफिकल्टी लेवल थोड़ा आसान था। उससे प्रीवियस ईयर में देखोगे तो और भी कम मार्क्स पे ज्यादा परसेंटाइल स्टूडेंट्स की आई है। तो मेरी अगेन आपको रिकमेंडेशन है, जरूर फिल कर देना। इतने सारे टॉप कॉलेज आपके सामने हैं, XLRI Jamshedpur, XLRI Delhi, XIM Bhubaneswar, IMT Ghaziabad, TAPMI, Goa Institute of Management, Great Lake Chennai, IMI, IRMA, MICA, KJ Somaiya, four, Welingkar, Liba, BIMTECH, XIMB, Lal Bahadur Shastri Delhi. तो इतने सारे टॉप इंस्टीट्यूट्स जिसमें भाई एक MBA एस्पिरेंट पढ़ना चाहता है, जब वो आपके सामने अवेलेबल है तो क्यों ना आप अपनी सारी अपॉर्चुनिटीज को यूटिलाइज करो। बहुत बार हमें डर लगता है, लेकिन भाई आप एक चीज समझो, आप एग्जाम ही नहीं दोगे तो डेफिनेटली नहीं सेलेक्ट होगे, और एग्जाम देने पे शायद सेलेक्ट हो जाओ तो वो जो पॉसिबिलिटी है, वो जो प्रोबेबिलिटी है, उसी पे तो आपको भाई सारे के सारे अपनी प्रिपरेशन को फोकस करके अच्छे तरीके से एग्जाम को अपीयर करना। अब क्वेश्चन आता है सर कैसे तैयारी करें, तो भाई XAT का 50 डेज का प्लानर आपको दे रहा हूं। बिल्कुल 50 डेज में आप पूरी XAT की तैयारी ए से जेड तक कर सकते हो। अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हो तो सेल्फ प्रिपरेशन कर सकते हो। अगर आप एक प्रॉपर स्ट्रक्चर के साथ तैयारी करना चाहते हो तो मेरा XAT का crash course आ चुका है। हर साल बहुत ज्यादा पॉपुलर यहां पे ये कोर्स रहता है, क्योंकि भाई मैं खुद XLRI से हूं एंड इतने सालों से XAT की तैयारी करा रहा हूं एंड काफी सारे बच्चों को बेनिफिट मिला है, वो अपने ड्रीम कॉलेज में पहुंच पाए हैं। तो ये जो 50 डेज का कोर्स मैंने यहाँ पे डिजाइन किया उसका ऑब्जेक्टिव यही है कि अगर आपका एलिमेंट, आपका टारगेट XAT exam है तो इस कोर्स से बहुत ज्यादा बेनिफिट आपको मिल पाएगा। तो इस कोर्स में मैंने क्या क्या चीजें करी हैं, verbal ability, decision making, LRDI, quants, ये तीन तो आपका पार्ट वन है ही, और उसके साथ जनरल नॉलेज भी मैं आपको पूरे current affairs and static GK करा रहा हूं ताकि एक बहुत सिंसियर तरीके से आप अपनी तैयारी को कंप्लीट कर पाओ। डे वन पे आप डायग्नोसिस मॉक लिखोगे, आपके पोर्टल पे जो आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा उस पे आप लॉगिन करोगे एंड XAT 22 का पेपर लिखोगे, आपको ये पता चल जाएगा पेपर किस तरह का आ रहा है, क्या चीजें करनी है, कैसे करनी है। उसके बाद आप यहाँ पे आरसी कॉन्सेप्ट का वीडियो देखोगे, Decision Making 1 का वीडियो देखोगे और इधर क्वांट्स में टाइम एंड वर्क का वीडियो देखोगे। टोटल आपको डेली मैं 2 से 3 आवर्स के वीडियोस दे रहा हूं, ये आपको देखने हैं। फिर आपको पोर्टल पे जाना है, वहां पे मैंने ई बुक्स प्रोवाइड करी हैं और ये जो ई बुक्स है ना, ये बिल्कुल XAT डेडिकेटेड ई बुक्स हैं, जहां पे Decision Making की ई बुक है जिसमें वही क्वेश्चंस आते हैं जिस तरह के आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। क्वांट्स में एकदम relevant XAT type questions, verbal में आपके जैसे पोएम बेस्ड आरसी, ग्रामर के क्वेश्चन, वोकैबुलरी क्वेश्चन, तो XAT स्पेसिफिक ई बुक्स हमने बनाई है जो भाई बहुत सारे स्टूडेंट उससे बेनिफिट ले पा रहे हैं। ठीक है, यहां पे अगर आप देखोगे एनालॉजीज हो गया, फिर आपको ग्रामर ये वीडियोस देखने, तो इस तरह से आपको सारे वीडियो देखने हैं। इधर आपको डीएम के अपने लेक्चर देखने हैं, इधर आपका पूरा क्वांट्स और साथ में जनरल नॉलेज में आप भी अपने जनवरी से लेकर दिसंबर तक के सारे करंट अफेयर्स देखोगे एंड उसके बाद आप यहाँ पे देखोगे Decision Making सारे लेक्चर, एलआर के सारे लेक्चर्स, फिर आपका यहाँ पे अरिथमेटिक फिनिश हो गया, फिर नंबर सिस्टम आ गया, फिर ज्योमेट्री है, साथ साथ आप अपने प्रीवियस ईयर पेपर भी पोर्टल पे सॉल्व कर रहे हो, तो एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रक्चर आपका डेवलप हो रहा है, करेक्ट। तो इस स्ट्रक्चर की हेल्प से आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिल पा रहा है एंड आप अपने भाई पूरी की पूरी प्रिपरेशन एक स्ट्रक्चर से कर रहे हो। डेली आप थ्री टू फोर आवर्स पढ़ाई करोगे, उसके बाद आपको रियलाइज होगा हाँ यार मेरी कॉन्फिडेंट प्रिपरेशन हो पा रही है, इंग्लिश का पूरा ग्रामर का पोर्शन है, इधर डिसीजन मेकिंग के सारे लेक्चर है, फोर्टीन लेक्चर डिसीजन मेकिंग के हैं, साथ में आपके एलआर के लेक्चर्स हैं, इधर आपका पूरा ज्योमेट्री, फिर एल्जेब्रा, मॉडर्न मैथ्स और आपकी करंट अफेयर्स खत्म हो गई, देन आप यहाँ पे Static GK करोगे। एक बार आपका सिलेबस खत्म हो गया, उसके बाद आप दस साल के पेपर, अगर आप XAT एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो मैं आपको हाईली रिकमेंड कर रहा हूं लास्ट टेन ईयर्स के पेपर जरूर जरूर सॉल्व कर लेना, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि XAT का अगर आप पेपर पैटर्न देखोगे ना ओवर द ईयर्स आपको दिखेगी काफी सारी सिमिलैरिटी, और वो आप चीजें तभी सीख पाओगे जब आपने लास्ट के टेन साल के पेपर करे होंगे। और इसीलिए मैं पोर्टल पे आपको सारे के सारे पेपर प्रोवाइड करूंगा विद डिटेल सॉल्यूशन, एंड उसके बाद आपके पास फाइव फुल लेंथ मॉक्स होंगे जो आपको इस साल के लिए most important most trending questions को हेल्प कराएगा एनालाइज करने। फिर आपके पास लास्ट के फोर फाइव डेज होंगे, आप अपना रिवीजन करोगे एंड फिफ्टियथ डे आप अपने एग्जाम के लिए तैयार हो जाओगे। तो आप जैसे इस कोर्स में एनरोल करोगे विद इन फिफ्टी डेज आप पूरी XAT की तैयारी कर पाओगे। आपके सारे कॉन्सेप्ट्स, आपके ई बुक से प्रैक्टिस, आपके प्रीवियस ईयर पेपर, आपके मॉक टेस्ट, उनका एनालिसिस, रिवीजन के लिए टाइम, एक प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ जब तैयारी होगी तो एग्जाम क्रैक क्यों नहीं होगा। तो कोर्स की डिटेल्स आपके सामने ये रही। सेवेंथ ऑफ जनवरी तक ये कोर्स वैलिड रहेगा, मतलब आज भी आप बाय करोगे, अभी डिस्काउंट चल रहे हैं वेबसाइट पे, आप अवेल करके छोड़ सकते हो। सेवेंथ जनवरी तक आपके पास ये कोर्स वैलिड रहेगा। इस कोर्स को आप अपने विंडोज, लैपटॉप, एंड्रॉइड या आईफोन डिवाइस में चला सकते हो। हंड्रेड प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर मिलेंगे, बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक, Quants, Verbal, Decision Making, LRDA, GK. चार आपको इंटरैक्टिव ई बुक्स मिलेंगी जिसमें आपको XAT स्पेसिफिक क्वेश्चन मिलेंगे, फाइव XAT के फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे एंड ट्वेल्व आपको प्रीवियस ईयर के पेपर मिलेंगे in the form of mocks. तो आप देखो फिफ्टीन से सेवनटीन मॉक करने के बाद आपको कंप्लीट क्लैरिटी इस एग्जाम पे आ जाएगी। कोर्स जो है स्पेशली डिजाइन किया गया XAT एस्पिरेंट के लिए और day by day study plan आपके सामने होगा। टोटल जो कोर्स का फीस है that is just thirty nine hundred rupees, जिसमें आपको वीडियो लेक्चर्स, ई बुक, XAT के मॉक्स, प्रीवियस ईयर पेपर, हर एक चीज इंक्लूडेड है। एंड अगर आपको सिर्फ test series चाहिए, आपने कहा सर नहीं मैं तैयारी तो कर पा रहा हूं, आपका यूट्यूब चैनल मुझे बहुत ज्यादा हेल्प कर रहा है, मेरी खुद की जो मैंने कोचिंग ले रखी है वहां से मुझे काफी बेनिफिट मिल रहा है, तो आप सिर्फ test series में भी एनरोल कर सकते हो, जिसमें आपको five national level full length mocks, twelve से थर्टीन प्रीवियस ईयर के पेपर एंड सारे XAT के प्रीवियस ईयर पेपर जो होंगे, जो आपके फुल लेंथ मॉक्स होंगे, XAT पैटर्न, XAT इंटरफेस में होंगे with detail analysis and solution. ये जो test series अवेलेबल है that is available at just rupees eight hundred. And अगर मैं बात करूं रिजल्ट्स की, तो भाई ओवर द ईयर्स इंडिया में one of the best XAT के रिजल्ट्स हम लोग निकाल पा रहे हैं। आप यहाँ पे देखोगे आकाश घोषाल जिसकी मैं बात कर रहा था 99.5 परसेंटाइल, सुकंता पाल हमारे यहाँ के स्टूडेंट रहे 99.16 परसेंटाइल, मयंक धपोला 99.69, आशित पुरी 99.65, अंकुश मिश्रा 99.19, रिदीप बसक के लास्ट ईयर 98.7 परसेंटाइल आया, सक्षम मेहरोत्रा 98.88, मयूर 98.02, यश चौहान 97.73, नवल 97.36, इस तरह के रिजल्ट्स यहाँ से निकल पा रहे हैं। आप यहाँ पे देखो स्वप्निल 99.02, रोहन नागर 97.63, देन पार्थ महाजन 97.59, सहज सक्सेना 97.09, फिर शिवांगी 97.45। इनमें से बहुत बच्चों ने एक्सएलआई कन्वर्ट किया उसके बाद। तो इस तरह के रिजल्ट्स अगर आप भी चाहते हो, आप मेहनत करने के लिए तैयार हो, आप ये बोलो सर मुझे ना तैयारी आप करा दो, मैं मेहनत में कोई कमी नहीं रखूँगा, तो भाई आपको एक कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करो। डेमो लेक्चर्स आप जरूर देखो, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको XAT के जो भी डेमो लेक्चर्स है वो मैंने प्रोवाइड करे हैं, आराम से उनको देखो, समझो, आपको लगे कि हाँ मेरी चीजें बन पा रही हैं, मैं अपने टॉपिक को समझ पा रहा हूं, मेरा to the point objective clear हो रहा है, तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। बाकी आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा हेल्पफुल रही होगी। सारी कंप्लीट डिटेल शेयर कर दी, चाहे वो पेपर का पैटर्न हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो, कट ऑफ हो, टॉप कॉलेजेस हो, प्रिपरेशन स्ट्रेटजी हो, 50 डेज प्लान हो, तो इस वीडियो को जरूर सेव करके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, ताकि हर एक XAT एस्पिरेंट, हर एक MBA एस्पिरेंट इस वीडियो से भाई अपनी पूरी प्रिपरेशन को ज्यादा बेटर तरीके से ऑर्गेनाइज कर पाए, स्ट्रक्चर कर पाए। कोई और क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमारे इस नंबर पे double nine five eight nine three double seven zero five पे व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हो। अदरवाइज हमारी वेबसाइट है Studybuzz dot co dot in, यहां पे जाके आप डायरेक्टली एडमिशन भी ले पाएंगे। So all the very very best. I hope आप में से बहुत सारे बच्चे अपने ड्रीम MBA कॉलेज में जाएं एंड StudyBuzz का मोटो हमेशा याद रखना, do not accept defeat until we compete. Take care, good luck.